नमस्कार दोस्तों, Apni Post में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मुंबई के sealink के बारे में अब तक आपने बहुत कुछ जाना, लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि समुद्र के ऊपर इस पुल को कैसे बना दिया गया? यह इतना आसान नहीं था और इसे बनाने में जो मेहनत लगी है वह आप जानकर हैरत में पड़ जाएंगे। आपको बता दें कि इस पुल को बनाने का आइडिया 46 साल पुराना था, जिसे साकार करने में काफ़ी समय लग गया, क्योंकि मुंबई की भौगोलिक स्थिति और समुद्र में एक पुल को बनाना एक बहुत ही चैलेंजिंग टास्क होता है। आपको बता दें कि 5.6 किलोमीटर लंबा बांद्रा वर्ली सीलिंक कंक्रीट का एक ऐसा मजबूत पुल है जिसे बड़ी से बड़ी लहर भी हिला नहीं सकती। आपको बता दें कि इस पुल को बनाने में करीबन 6000 लोगों ने दिन रात काम किया और इंजीनियरिंग का एक अभूतपूर्व काम होते हुए इस पुल का निर्माण हुआ। आपको बता दें कि 8 लेन का ये ट्विन कैरेज पुल बेहद ही खूबसूरत है और इसमें 36,000 किलोमीटर जितना स्टील का इस्तेमाल हुआ है। 5,75,000 टन कंक्रीट और 500 मीटर लंबे केबल इसमें इस्तेमाल किए गए हैं। आपको बता दें कि इसके बीच में लगे हुए ट्विन टावर 126 मीटर हाइट के हैं और ये टावर इसलिए लगाए गए हैं ताकि पुल के बीच के हिस्से को सिर्फ केबल के सपोर्ट पे ले लिया जाए, ताकि पुल के नीचे से नावों की आवाजाही चलती रहे, अन्यथा उस जगह पर फिशिंग कर पाना काफ़ी मुश्किल हो जाता। इसलिए बीच के अंदर ट्विन टावर लगाए गए। पिलर्स खोदने के लिए पहले वहां पर कैरेज लगाए गए, यानी कि खांचे सेट किए गए, फिर उन्हीं के अंदर खुदाई की गई, वहां से पानी को ड्रेन किया गया और फिर कंक्रीट डाला गया। आपको बता दें कि इस पुल को बनाने के लिए एक स्पेशल टाइप का सीमेंट इस्तेमाल में लिया गया जो कि बहुत जल्दी जम जाता है। इस सीमेंट को जल्दी जमाने के लिए इसमें फ्लाई ऐश का इस्तेमाल किया गया। अगर आप नहीं समझते कि फ्लाई ऐश क्या होती है, तो जब कोयले को खदानों से निकाला जाता है और उसको रूपांतरित किया जाता है तो उस समय पे जो डस्ट निकलती है उसे फ्लाई ऐश कहा जाता है। इसको अगर सीमेंट में मिला दिया जाए तो सीमेंट और मजबूत हो जाता है। कंक्रीट के इन सेगमेंट्स को बाहर बनाया गया और बाहर से ही बनाकर ला के सीधा फिक्स किया गया। अब आप सोच रहे होंगे कि समुद्र के अंदर इन बड़े-बड़े कंटेनर्स को ला के कैसे शिफ्ट किया गया, तो आपको बता दें कि इन कंक्रीट के सेगमेंट्स को उठा के लाने के लिए जो क्रेन भी इस्तेमाल में ली गई वो भी ऐसी थी जो कि समुद्र में काम कर सकती हो, यानी कि बोट पे फिक्स क्रेन्स का इस्तेमाल किया गया और भारी हैवी मशीनरी का इस्तेमाल किया गया, जो कि पहले भारत में नहीं हुआ था। अब सोचने वाली बात यह है कि बांद्रा वर्ली sealink का इतना महत्व क्यों है। तो सबसे पहली बात तो यह कि बांद्रा और वर्ली की दूरी को ये कम कर देता है और अब आने वाले समय में बनने वाले कोस्टल हार्बर रोड जो कि मुंबई में बन रही है, बांद्रा वर्ली sealink उससे कनेक्ट हो जाएगा और इसके सहारे कई ऐसे प्रोजेक्ट्स बनाए जाएंगे जो कि देखने लायक होंगे। आने वाले समय में भारत का पहला, दूसरा और तीसरा सबसे बड़ा sealink मुंबई में ही होगा। आपको बता दें कि कोस्ट लाइन रोड का निर्माण 50% तक पूरा हो चुका है और उसके बारे में विस्तार से हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। आपको बता दें कि इस पुल को बनाने में काफ़ी खर्चा और काफ़ी मेहनत लगी है और बड़ी से बड़ी लहर भी इस पुल का बाल भी बांका नहीं कर सकती। इस पुल को बनाने के समय में जो भौगोलिक स्थिति थी, वहाँ पर कई जगह पानी के अंदर चट्टानें थीं, तो उन चट्टानों के अंदर ड्रिल कर कर पिलर्स बनाए गए और इन पिलर्स को लंबे समय तक मजबूती रखने के लिए इनको स्पेशल ट्रीटमेंट के तरीके से बनाया गया ताकि यह कभी ख़राब ना हो और लंबे समय तक चलें। हालांकि इन सभी की मेंटेनेंस होती रहती है और इस पुल को लंबे समय तक चलाने के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। हम आशा करते हैं कि अब आप समझ गए होंगे कि इस पुल को बनाने में कितनी मेहनत लगी और इन 6000 वर्कर्स ने जो काम करके दिखाया है वह शायद ही कोई और कर पाता। हम आशा करते हैं कि आप इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।